हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? चलिए आज हम laddugopal जी की dress बनाते हैं। तो मेरे वीडियो को पूरा देखें और जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आज आप लोगों को फ्लावर dress बनाना दिखा रही हूँ, जिसमें हमने laddugopal जी की dress में छोटे-छोटे फ्लावर बना के लगाए हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि मैंने किस प्रकार से बनाया है। आप भी घर पर बहुत आसानी से इस dress को बना सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अब हम लेस लगाएंगे dress पे। जहाँ पे कान्हा जी की कमर रहती है वहाँ पे हम आसपास से पूरा लेस से कवर कर देंगे। और जब ये dress बन के तैयार होगी तो इसका लुक बहुत ही सुंदर आएगा। तो ये देखिए हमारे कान्हा जी की फ्रॉक रेडी हो चुकी है। ये देखिए, अब हम इस पे फिर बना के लगाएंगे। ये देखिए, ये मेरे कान्हा जी का बेस पूरा ढाई इंच का आया है। चलिए अब हम इस पे फिर लगा लेते हैं। जो मैंने तीन इंच की पट्टी ली है उसे हम डबल कर लेंगे और डबल करके इसे किनारे किनारे पर चुन्नट डाल डाल के लगा देंगे। ये देखिए, इस प्रकार से हम चुन्नट कर कर के पूरी dress पे अटैच कर देंगे।
तो ये देखिए, इस प्रकार से हम आसपास से पूरा ये फ्रिल को लगा देंगे, जिससे इस dress का लुक बहुत ही सुंदर आएगा। तो चलिए हम dress में फिर अटैच कर लेते हैं। ये देखिए हमारी फ्रिल लगा के कंप्लीट ही हो चुकी है। अब हम इस प्रकार से फ्लावर बना के लगाएंगे। तो चलिए मैं आपको फ्लावर बनाना दिखाती हूँ। ये फ्लावर बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। ये देखिए हम छोट एक इंच की छोटी सी पट्टी लेंगे नेट की, उसे सुई धागे की सहायता से तुरपाई करते हैं उस प्रकार से सिल लेंगे और फिर खींच के हम उसे फ्लावर जैसा बना देंगे। ये फ्लावर बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और बहुत इजी हैं। हम इन्हें और दूसरी dress में भी बना के लगा सकते हैं। ये देखिए हम इस प्रकार से धागा को खींचेंगे तो ये फ्लावर जैसे हो जाएंगे। इनको हम थोड़ा सा फ्लावर का लुक दे देंगे और सुई धागे की सहायता से सिल देंगे। ये देखिए हमारा फ्लावर बनके रेडी हो चुका है। अब हम इसे सिल देंगे। ये देखिए हमारा फ्लावर रेडी है। ऐसे ही हम बहुत सारे फ्लावर बना लेंगे। चलिए अब हम इन फ्लावरों को dress में लगाएंगे। उससे पहले हम चोली बना लेते हैं। ये देखिए हम दो तीन इंच की पट्टी को लेके उस पर लेस लगा लेंगे फोल्ड करके, जो हमारे कान्हा जी की चोली बन जाएगी। और ये चोली बनाना बहुत ही आसान है।
तो दोस्तों, जो चैनल पे नए हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे वीडियो को पूरा देखें और ये dress अपने कान्हा जी के लिए ज़रूर बनाएं। तो ये देखिए दोस्तों, चोली हमने अटैच कर लिए हैं। अब हम फ्लावर को भी अटैच कर देंगे। ये देखिए कितना प्यारा लुक आ रहा है dress का। चलिए अब हम फ्लावर लगा लेते हैं। हम सारे फ्लावर्स को अटैच कर लेंगे। चलिए अब थोड़ा सा dress को और डेकोरेट कर देते हैं, जिससे ये बहुत ही सुंदर लगेगी। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक ज़रूर करिएगा। ये देखिए हमारी dress बनके रेडी है।